अपने शरीर के अंदर एक ऐसे सिस्टम की कल्पना करो जो लगातार सफाई करता है और नयापन लाता है, पुराने और ख़राब हिस्सों को हटाता है और सेलुलर रिन्यूअल को बढ़ावा देता है। इस अद्भुत प्रक्रिया को ऑटोफैगी कहा जाता है, जो ग्रीक शब्द ऑटो स्वयं और फागी खाना से बना है। ऑटोफैगी आपके शरीर का प्राकृतिक रिसाइकलिंग सिस्टम है जो सेलुलर स्वास्थ्य और संपूर्ण तंदुरुस्ती बनाए रखने के लिए एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। ये जटिल प्रणाली सेलुलर मलबे, क्षतिग्रस्त प्रोटीन और खराब ऑर्गेनेल्स की पहचान करती है और उन्हें तोड़ती है, जिससे समय के साथ जमा होने वाले सेलुलर कचरे को प्रभावी ढंग से साफ किया जा सके। इसे अपने शरीर के अंदर की सफाई करने वाली टीम समझो, जो आपकी कोशिकाओं को सही ढंग से काम करने के लिए बिना रुके काम करती रहती है। इन अवांछित घटकों को हटाकर ऑटोफैगी आपकी कोशिकाओं को पुनर्जीवित करने, दीर्घायु और जीवन शक्ति को बढ़ावा देने की अनुमति देता है। सारा, जो 45 साल की मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव थीं, लगातार थकान महसूस करती थीं। उनका दिमाग बोझिल रहता था और उनकी ऊर्जा कम रहती थी। हर दिन एक संघर्ष था और वह खुद को अपने कामों में घसीटती हुई पाती थीं, मुश्किल से अपनी नौकरी की मांगों को पूरा कर पाती थीं। उन्हें काम पर ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई होती थी और उन्हें लगता था कि जीवन के प्रति उनका उत्साह कम होता जा रहा है। एक समय में जोश से भरी और उत्साही सारा अब अपनी पुरानी शख्सियत की परछाई बनकर रह गई थी। वह खुद को प्रेरणाहीन और अपने जुनून से कटा हुआ महसूस कर रही थी। इसका उपाय खोजने के लिए दृढ़ सारा ऑटोफैगी की अवधारणा और शरीर को अंदर से पुनर्जीवित करने की इसकी क्षमता के बारे में पता चला। उन्होंने लेख पढ़े, वीडियो देखे और खुद को यह समझने में लगा दिया कि यह प्राकृतिक प्रक्रिया उन्हें अपनी खोई हुई जीवन शक्ति वापस पाने में कैसे मदद कर सकती है। सारा को दिलचस्पी हुई, इसके पीछे के विज्ञान में तल्लीन हो गई और इसके सिद्धांतों को अपने जीवन में शामिल करने का फैसला किया। उन्होंने सीखा कि ऑटोफैगी शरीर का क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को साफ करने और नई स्वस्थ कोशिकाओं को पुनर्जीवित करने का तरीका है। उन्होंने इंटरमिटेंट फास्टिंग का अभ्यास करना शुरू कर दिया, नियमित व्यायाम को अपनी दिनचर्या में शामिल किया और फलों, सब्जियों और साबुत अनाज से भरपूर पोषक तत्वों से भरपूर भोजन को प्राथमिकता दी। उन्होंने यह भी सुनिश्चित किया कि वह हाइड्रेटेड रहें और पर्याप्त नींद लें, यह समझते हुए कि ये ऑटोफैगी प्रक्रिया के महत्वपूर्ण घटक थे। हफ्तों के भीतर उन्होंने उल्लेखनीय बदलाव देखा। उनकी ऊर्जा का स्तर बढ़ने लगा और उन्होंने अपने दिमाग में एक स्पष्टता महसूस की जो उन्होंने वर्षों में अनुभव नहीं की थी।
ऐसा लगा जैसे कोहरा छंट गया हो और वह अधिक कुशलता से सोच और काम कर सके। उनका ऊर्जा स्तर बढ़ गया, उनका दिमाग तेज महसूस हुआ और जीवन शक्ति की एक नई भावना ने उन्हें घेर लिया। उन्हें अपनी दैनिक गतिविधियों में अधिक जीवंत और व्यस्त महसूस हुआ और उनके समग्र मनोदशा में काफ़ी सुधार हुआ। सारा का अनुभव ऑटोफैगी की परिवर्तनकारी शक्ति का प्रमाण है, जो ऊर्जा बढ़ाने, संज्ञानात्मक कार्य में सुधार और समग्र कल्याण को बढ़ावा देने की अपनी क्षमता को प्रदर्शित करता है। उनका सफर दिखाता है कि सही ज्ञान और प्रतिबद्धता से कोई भी अपने जीवन को बदलने के लिए ऑटोफैगी के लाभों का उपयोग कर सकता है। सो ऑटोफैगी क्या है? ऑटोफैगी, जिसका अर्थ है स्वयं भक्षण, आपके शरीर का क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को साफ करने और नई स्वस्थ कोशिकाओं को पुनर्जीवित करने का तरीका है। यह आपके शरीर के आंतरिक रिसाइकलिंग सिस्टम की तरह है। ऑटोफैगी तनाव कारकों जैसे कि उपवास, व्यायाम और कुछ आहारों से शुरू होता है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो मलबे और गलत प्रोटीन को हटाकर सेलुलर स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करती है। ऑटोफैगी बीमारियों को रोकने, उम्र बढ़ने को धीमा करने और समग्र स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद करती है। यह विषहरण, दीर्घायु और सेलुलर नवीनीकरण के लिए आवश्यक है। यह ऑटोफैगी प्रक्रिया संभावित हानिकारक पदार्थों को हटाने को सुनिश्चित करती है, उनके संचय को रोकना और सेलुलर कायाकल्प को बढ़ावा देना। अध्ययनों से पता चला है कि बिगड़ा हुआ ऑटोफैगी इन स्थितियों को विकसित करने के बढ़ते जोखिम से जुड़ा है। ऑटोफैगी को बढ़ाकर हम संभावित रूप से इन बीमारियों के जोखिम को कम कर सकते हैं और स्वस्थ उम्र बढ़ने को बढ़ावा दे सकते हैं। इसके अलावा ऑटोफैगी प्रतिरक्षा समारोह में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इंट्रासेल्यूलर रोगजनकों को खत्म करने और एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया का समर्थन करने में मदद करता है। भाग 5, ऑटोफैगी को सक्रिय करना, इंटरमिटेंट फास्टिंग। ऑटोफैगी को सक्रिय करने के सबसे प्रभावशाली तरीकों में से एक है इंटरमिटेंट फास्टिंग, एक ऐसा आहार पैटर्न जो खाने और उपवास की अवधि के बीच चक्र करता है। जब हम उपवास करते हैं तो हमारे शरीर ऊर्जा की कमी की स्थिति में प्रवेश करते स्वतः जीविता तंत्र के रूप में ऑटोफैगी को ट्रिगर करते हैं।
विशेष एक उपवास के दौरान इंसुलिन का स्तर गिर जाता है और ग्लूकागन का स्तर बढ़ जाता है, शरीर को संग्रहित ऊर्जा भंडार का उपयोग करने का संकेत देता है। हार्मोनल संतुलन में यह बदलाव ऑटोफैगी को सक्रिय करता है, जिससे शरीर को पुराने और क्षतिग्रस्त सेलुलर घटकों को तोड़ने और रिसाइकल करने की अनुमति मिलती है। आंतरायिक उपवास विभिन्न रूप ले सकता है, जैसे समय प्रतिबंधित भोजन, वैकल्पिक दिन उपवास या आवधिक लंबे समय तक उपवास। मुख्य बात यह है कि उपवास का एक ऐसा शेड्यूल खोजा जाए जो आपकी जीवन शैली और पसंद के अनुकूल हो। इंटरमिटेंट फास्टिंग की सफलता के लिए व्यावहारिक सुझाव। इंटरमिटेंट फास्टिंग को अपनी दिनचर्या में सफलतापूर्वक शामिल करने के लिए धीरे धीरे शुरुआत करें। 12 घंटे जैसे छोटे उपवास विंडो से शुरू करें और धीरे धीरे इसे बढ़ाएं क्योंकि आपका शरीर अनुकूल होता है। विशेषज तो उपवास की अवधि के दौरान खूब पानी, हर्बल चाय या ब्लैक कॉफ़ी पीकर अच्छी तरह से हाइड्रेटेड रहें। अपना उपवास तोड़ते समय पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थ चुनें जो आपके शरीर को पोषण देंगे और ऑटोफैगी का समर्थन करेंगे। प्रोसेस्ड फूड, मीठे पेय और अत्यधिक कैफीन से बचें क्योंकि ये प्रक्रिया में हस्तक्षेप कर सकते हैं। अपने शरीर की सुनें और आवश्यकता अनुसार अपने उपवास कार्यक्रम को समायोजित करें। यदि आप किसी भी प्रतिकूल प्रभाव का अनुभव करते हैं तो अपने स्वास्थ्य सेवा स्टाफिंग C96 C भाग 7, व्यायाम की शक्ति, स्वाभाविक रूप से ऑटोफैगी को बढ़ावा देना। व्यायाम ऑटोफैगी का एक और शक्तिशाली उत्प्रेरक है। शारीरिक गतिविधि हमारी कोशिकाओं पर दबाव डालती है, जिससे वे अनुकूलित होती हैं और अधिक लचीला बनती हैं। विशेषज्ञ एक, व्यायाम के दौरान हमारी मांसपेशियों को अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिससे ग्लूकोज और ग्लाइकोजन स्टोर टूट जाते हैं। ये ऊर्जा रिक्तीकरण ऑटोफैगी को सक्रिय करता है, कोशिकाओं को क्षतिग्रस्त प्रोटीन और उन ऑर्गेनेल को रिसाइकल करने के लिए प्रेरित करता है। अध्ययनों से पता चला है कि दोनों धीरज व्यायाम जैसे दौड़ना या साइकिल चलाना और प्रतिरोध प्रशिक्षण जैसे भारोत्तोलन प्रभावी ढंग से ऑटोफैगी को प्रेरित कर सकता है। कम से कम 150 मिनट की मध्यम तीव्रता का लक्ष्य रखें या 75 मिनट की जोरदार तीव्रता वाली एरोबिक गतिविधि प्रति सप्ताह, सप्ताह में कम से कम 2 दिन।
मांसपेशियों को मजबूत बनाने वाली गतिविधियों के साथ। ईंधन भरना ऑटोफैगी पोषक तत्वों से भरपूर आहार के महत्व को कम करके नहीं आंका जा सकता है। यह अच्छे स्वास्थ्य और तंदुरुस्ती की नींव है। विशेषज्ञ दो, हम जो भोजन करते हैं वह ऑटोफैगी को प्रभावित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो सेलुलर रखरखाव और मरम्मत के लिए एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। फल, सब्जियां, साबुत अनाज, लीन प्रोटीन और स्वस्थ वसा से भरपूर आहार हमारे शरीर को उन आवश्यक पोषक तत्वों को प्रदान करता है जिनकी हमारी कोशिकाओं को बेहतर ढंग से कार्य करने और ऑटोफैगी का समर्थन करने की आवश्यकता होती है। ये खाद्य पदार्थ विटामिन, खनिज और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जो सेलुलर स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। विशेष दो, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर खाद्य पदार्थ जैसे जामुन, पत्तेदार साग और मेवे कोशिकाओं को ऑक्सीडेटिव तनाव से बचाने में मदद करते हैं, जो सेलुलर क्षति और उम्र बढ़ने में एक प्रमुख योगदान करता है। अपने आहार में इन खाद्य पदार्थों को शामिल करने से आपके शरीर की कोशिकाओं की मरम्मत और पुनर्जनन करने की क्षमता में काफ़ी वृद्धि हो सकती है। ओमेगा-3 फैटी एसिड फैटी मछली, अलसी और चिया सीड्स में पाए जाते हैं, ऑटोफैगी को बढ़ावा देने और सूजन को कम करने के लिए दिखाए गए हैं। ये स्वस्थ वसा मस्तिष्क स्वास्थ्य, हृदय स्वास्थ्य और समग्र सेलुलर कार्य के लिए आवश्यक है। अपने शरीर को ईंधन देने और ऑटोफैगी को अनुकूलित करने के लिए इन पोषक तत्वों से भरपूर खाद्य पदार्थों को अपने आहार में शामिल करें। ऐसा करके आप अपनी ऊर्जा के स्तर को बढ़ा सकते हैं, अपने प्रतिरक्षा कार्य में सुधार कर सकते हैं और समग्र स्वास्थ्य का समर्थन कर सकते हैं। प्रोसेस्ड फूड, मीठे पेय और अस्वास्थ्यकर वसा सीमित करें, क्योंकि ये प्रक्रिया में हस्तक्षेप कर सकते हैं। इसके बजाय संपूर्ण अप्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों पर ध्यान केंद्रित करें जो आपके शरीर को पनपने के लिए आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करते हैं। जॉन का परिवर्तन, उन्नत ऊर्जा और फोकस। जॉन के रूप में जॉन एक 55 वर्षीय सॉफ्टवेयर इंजीनियर। सालों तक उन्होंने खुद को अपने करियर के लिए समर्पित कर दिया, अक्सर अपनी सेहत की कीमत पर। उन्होंने महसूस किया कि उनका ऊर्जा स्तर घट रहा है और उनका मानसिक फोकस कम होता जा रहा है। तेज और उत्पादक बने रहना कठिन होता जा रहा था। वह अपनी नौकरी की मांगों को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रहा था और महसूस कर रहा था कि उसका संपूर्ण स्वास्थ्य बिगड़ रहा है। तनाव उसके शरीर और दिमाग पर भारी पड़ रहा था। ऑटोफैगी के लाभों के बारे में जानने के बाद जॉन ने जीवन शैली में कुछ बदलाव करने का फैसला किया। उन्होंने महसूस किया कि उनकी वर्तमान आदतें टिकाऊ नहीं हैं।
उन्होंने अपनी दिनचर्या में इंटरमिटेंट फास्टिंग को शामिल किया, जिससे उनके शरीर को ऑटोफैगी की प्राकृतिक प्रक्रिया शुरू करने में मदद मिली। रोज़ाना टहलने जाने लगे, ताज़ी हवा का आनंद लेने लगे और अपने दिमाग को साफ करने का मौका मिला और स्वस्थ आहार खाने पर ध्यान केंद्रित किया। उन्होंने सब्जियों और फलों को प्राथमिकता देते हुए ताज़ा, संपूर्ण खाद्य पदार्थों का चयन करना शुरू कर दिया। कुछ हफ्तों के भीतर उन्होंने अपने ऊर्जा स्तर में एक महत्वपूर्ण सुधार देखा। वह तरोताज़ा महसूस कर रहा था और अपने दैनिक कार्यों को संभालने में अधिक सक्षम था। वह काम पर अधिक ध्यान केंद्रित महसूस करता था, उसका मूड बेहतर होता था और वह बिना थके लंबे समय तक ध्यान केंद्रित करने में सक्षम था और उसके पास अपने शौक के लिए अधिक ऊर्जा थी। जिन गतिविधियों को कभी एक घर का काम लगता था, वे फिर से सुखद हो गईं। जॉन का अनुभव ऊर्जा के स्तर, संज्ञानात्मक कार्य और समग्र कल्याण पर ऑटोफैगी के सकारात्मक प्रभाव पर प्रकाश डालता है। इन परिवर्तनों को करके जॉन ने न केवल अपने स्वास्थ्य में सुधार किया, बल्कि अपने जीवन में संतुलन और पूर्णता की एक नई भावना भी पाई। एमिली की यात्रा, बेहतर मानसिक स्पष्टता और तंदुरुस्ती। एमिली, एक 38 वर्षीय शिक्षिका, ब्रेन फॉग, थकान और ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई का अनुभव कर रहा था। वह अपनी जिम्मेदारियों से अभिभूत महसूस करती थी और अपने खाली समय का आनंद लेने के लिए ऊर्जा खोजने के लिए संघर्ष करती थी। ऑटोफैगी के परिवर्तनकारी प्रभावों की कहानियों से प्रेरित होकर एमिली ने इसे आजमाने का फैसला किया। उसने इंटरमिटेंट फास्टिंग का अभ्यास करना शुरू कर दिया, अपनी दिनचर्या में योग और ध्यान को शामिल किया और पोषक तत्वों से भरपूर आहार को प्राथमिकता दी। समय के साथ एमिली ने एक उल्लेखनीय अंतर देखा। उसका ब्रेन फॉग हट गया, उसकी ऊर्जा का स्तर बढ़ गया और वह अधिक संतुलित और केंद्रित महसूस करने लगी। एमिली की यात्रा मानसिक स्पष्टता, भावनात्मक कल्याण और जीवन की समग्र गुणवत्ता पर ट्रोची सूट अमरकनीय सो टेफागी सो के गहन प्रभाव को प्रदर्शित करती है। कुंजी टेकअवेज आपके लिए एक स्वस्थ ऑटोफैगी।
विशेषज्ञ 1, ऑटोफैगी आपके शरीर का प्राकृतिक रिसाइकलिंग सिस्टम है जो सेलुलर स्वास्थ्य और समग्र कल्याण को बनाए रखने के लिए एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। क्षतिग्रस्त सेलुलर घटकों को हटाकर ऑटोफैगी बीमारी को रोकने, ऊर्जा के स्तर को बढ़ावा देने, संज्ञानात्मक कार्य को बढ़ाने और दीर्घायु को बढ़ावा देने में मदद करता है। हम जीवन शैली में बदलाव जैसे आंतरायिक उपवास, नियमित व्यायाम और पोषक तत्वों से भरपूर आहार के माध्यम से ऑटोफैगी को सक्रिय और बढ़ा सकते हैं। विशेष इन प्रथाओं को हमारे दैनिक जीवन में शामिल करने से ऑटोफैगी की परिवर्तनकारी शक्ति को अनलॉक किया जा सकता है, जिससे बेहतर स्वास्थ्य, जीवन शक्ति और लंबी स्वस्थ जीवन प्राप्यता प्राप्त हो सकती है। ऑटोफैगी के सिद्धांतों को समझकर और उनका उपयोग करके हम अपने स्वास्थ्य को नियंत्रित कर सकते हैं और अपने शरीर की सहज उपचार क्षमता को अनलॉक कर सकते हैं। ऑटोफैगी को अपनाएं, दीर्घायु और जीवन शक्ति का मार्ग। विशेष जी दो, इष्टतम स्वास्थ्य और दीर्घायु की यात्रा हमारी कोशिकाओं के भीतर से शुरू होती है। ऑटोफैगी की शक्ति को अपनाकर हम अपने शरीर की प्राकृतिक सफाई और कायाकल्प प्रक्रिया को अनलॉक कर सकते हैं, सेलुलर नवीनीकरण और समग्र कल्याण को बढ़ावा दे सकते हैं। आंतरायिक उपवास, नियमित व्यायाम और पोषक तत्वों से भरपूर आहार शक्तिशाली उपकरण हैं जो ऑटोफैगी को सक्रिय और बढ़ा सकते हैं, जिससे स्वास्थ्य लाभ प्राप्त हो सकते हैं। विशेषज्ञ 2, आज ही इन प्रथाओं को अपने जीवन में शामिल करना शुरू करें और ऑटोफैगी के परिवर्तनकारी प्रभावों का प्रत्यक्ष अनुभव करें। अपने शरीर की प्राकृतिक सफाई के रहस्यों को उजागर करें और दीर्घायु, जीवन शक्ति और एक स्वस्थ, अधिक जीवंत आपके लिए एक मार्ग पर चलें। ऑटोफैगी को सक्रिय करने से कई स्वास्थ्य लाभ हो सकते हैं, जिसमें ऊर्जा के स्तर में सुधार, मानसिक स्पष्टता में वृद्धि और यहाँ तक कि लंबी उम्र भी शामिल है। ये केवल एक चलन नहीं है, बल्कि स्वास्थ्य और कल्याण के लिए एक वैज्ञानिक रूप से समर्थित दृष्टिकोण है। ऑटोफैगी एक शक्तिशाली उपकरण है जो आपके स्वास्थ्य को अंदर से बाहर तक बदल सकता है। आंतरायिक उपवास, व्यायाम करने और पोषक तत्वों से भरपूर आहार खाने जैसे साधारण जीवन शैली में बदलाव करके आप अपने शरीर की प्राकृतिक सफाई प्रणाली को सक्रिय कर सकते हैं और स्थायी लाभों का आनंद ले सकते हैं। अपने स्वास्थ्य पर नियंत्रण पाने के लिए तैयार हैं? आज ही ऑटोफैगी की खोज करके शुरुआत करें। अगर आपको यह वीडियो मददगार लगा तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने अनुभव नीचे कमेंट में लिखें और हमें बताएं कि आप ऑटोफैगी को अपने जीवन में कैसे शामिल करने की योजना बना रहे हैं। आइए साथ मिलकर एक स्वस्थ आपके रहस्य को उजागर करें।